तो हलो ट्रेंज स्वागत है आप सबका हमारे सी यूटूब चैनल मारी हल्प सियों में दोस्तों CSJMU प्राइवेट फॉर्म लिंक अक्टिवेट हो चुका है तो प्राइवेट फॉर्म ऐसे भरे आपको इस्टे बाई इस्टे बताऊंगा साथि प्रोमोटर रोल नमबर आपको रोल नमबर कैसे पता चलेगा जो फस्टियर का आपके पास रोल नमबर नहीं है तो आप फार्म को नहीं भर सकते हैं तो रोल नमबर कैसे पता चलेगा कैसे आप रोल नमबर अपने मुबाईल की सहता से निकाल सकते हैं वीए वीकॉम एमेस सभी छात्रों के लिए आपको एपने रोल نबर को कैसे पता करना है। तो चलते हैं सिधा पूरइनवर्सिटी को ओपेन कर लेता हुँ इसकी बेगसाइट को तो यहाँ पर मैंने कांटपूर इनवर्सिटी की वेक्साइट को ओपिन किया है उसके बाद आपको यहाँ पर आपको Google पर टाइप करना है csjmu.ac.in तो आपको सामने ये वेक्साइट आ जाएगी उसके बाद आपको नीचे आना है जैसे आप इस पर क्लिक करना है जैसे आप सबसे नीचे आने बाद यहाँ पर आपको सामने आजाता है annual exam form submission student back paper private form तो आपको इस पर click कर देना है जैसे आप इस पर click करेंगे आपको थोड़ा सा wait करना है तो यहाँ पर थोड़ा सा loading ले रहा है क्योंकि back side थोड़ा सा busy है उसके बाद इस प्रकार का interface आ जाता है यहाँ पर बताया गया है कि सबसे नीचे आप आएंगे तो यहाँ पर 5-6-7 step है तो सबसे नीचे वाले पर आएंगे तो यहाँ पर बताया गया है कि first year अगर आपके पास role number नहीं है तो role number कैसे निकालेंगे उसके बारे में मैं आपको बता रहा हूँ यहाँ से पता कर सकते हैं दोस्तों तो आपको करना क्या इसी पर click कर देना है जैसे आप इस पर click करेंगे जो red हो चुका है उसी पर आपको click करना है जैसे आप इस पर click करेंगे तो यहाँ पर आपको 3 step को भरना है जो मैं बता देता हूँ अपको क्या क्या भनना सब से पहले तो आपको select करना है आप कों से course में किये थे private तो M.A किये थे B.A किये थे B.com किये थे M.com किये थे यहां पर आपका जो भी है आप उसे select करेंगे उसके बाद यहां पर आपको student का name डालना है तो मैं एक्जामपल के लिए यहाँ पर मैं कोई नाम को इंटर कर लेता हूँ जैसे कि मैं अपना ही नाम डाल लेता हूँ यहाँ पर एक्जामपल के लिए तो मैंने यहाँ पर सीवम नाम को डाल लिया उसके बाद यहाँ पर आपको उनकी date of birth को fill करना है तो यहाँ पर मैं इसकी date of birth को fill कर लेता हूँ उसके बाद यहाँ पर आपको मैं दिखाता हूँ तो यहाँ पर मैं data of birth को fill कर लेता हूँ उसके बाद यहाँ पर आपको मैं बताता हूँ क्या करना है आपको तो यहाँ पर मैंने data of birth को फिल कर लिया है अपना नाम डाला है बीए फेटियर आपका जो भी समेश्टा आपका जो भी कोर्स है आपको उसको select करना उसके बाद आपको simply कुछ नहीं करना सर्च वाले option पर click कर देना है जैसे आप search वाले option पर click करेंगे आपको scroll करके नीची आना है नीची आनेक बाद दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि student का name, father's name और mother's name और यहाँ पर role number आपके सामने यहाँ पर आ जाता है उसके बाद enrollment नमबर भी आ जाता है डेटा बर्थ भी आ जाती है यहाँ पर सार पर note भी कर सकते हैं आपको back आ जाना है बाएक आनेक बाद दोस्तों यहाँ पर आपको back आ जाना है मैं आपको step by step बताता हूं बाएक आनेक बाद दोस्तों आपको करना क्या है यहाँ पर प्राइवेट में यहाँ पर form को भनने वाले है तो online application for private exam 2000 form submission तो आपको second वाले पर click करना है जैसे आप इस पर click करेंगे प्रेंस इस पर click करने के बाद दोस्तों आपके सामने इस प्रकार का interface आ जायागा यहाँ पर आपको exam type करना है यहाँ पर एक्जाम करना है उसके बाद यहाँ पर आपको करना है एक्जाम के बाद आपको private select करना है private select करने के बाद आपको यहां पर course name आप जो भी डालना चाहते हैं जैसे मैं MA का select करना चाहता हूं उसके बाद यहां पर आपको यह सारा कुछ fill करने के बाद आपको अपना part को select करना second select करेंगे MA second उसके बाद यह select करने के बाद आपको अपना 2021 case में कौन सा form आपने 2021 case में pass किया था फस्टिया तो आपको इसको 2021 case select करना है उसके बाद 2021 case में इसके बाद आपको वो roll number यहां पर enter कर देना है इंटर करने के बाद दोस्तों आपको फिर से यहां पर अपना जो भी pass किया थे promote हुए तो 2021 case को फिर से select करना है उसके बाद आपको फिर से यहां पर roll number को paste कर देना है उसके बाद यहां पर आपको अपना mobile number को इंटर करना है mobile number इंटर करने के बाद जैसे ही आप search के option पर click करेंगी आपके सामने पूरा यहां पर step आ जाएगा तो यहां पर मैं search के option पर click कर देता हूँ देख सकते हैं दोस्टों जैसे मैंने यहाँ पर सर्च के आप्शन पर क्लिक किया हूँ इन्वाइलेड स्टूडेंट डिटेल बता रहा है यहाँ पर मैंने एक्जामपल के लिए आपको सिर्फ बताया है इधर उधर से कुछ भी टाइप कर लिया है क्योंकि मैंने सही सही जानकारी को फिल नहीं किया क्योंकि मुझे मेरे पास किसी भी स्टूडेंट की डिटेल नहीं है तो यहाँ पर मैं कैसे यहाँ पर जानकारी को फिल करके आप सभी लोगों को बताऊं तो यहाँ पर example के लिए मैंने आपको यह सब बताया है तो यहाँ पर आप सही सही से fill करेंगे तो आपको पूरी जानकारी वहाँ पर मिलेगी तो आज की इस वीडियों बस इतने हैं दोस्तों वहाँ पर आपको उसके बाद कुछ और step है उनको follow करना होगा उसके बाद आपको payment वहाँ पर pay करना होगा आपको internet banking के माध्यम से उसके बाद आपका जो form है वो भर कर complete हो जाएगा उसके बाद आपको अपना print को receive कर लेना है यह काम करने में आपको mobile पर दिक्कत होगी क्योंकि वहाँ पर आपको photo signature भी upload करना होगा तो आप किसी भी cyber cafe में जाकर इस फार्म को भरा सकते हैं यह आपके पास lift up है तो आप इसमें भी भर सकते हैं तो आज की इस वीडियो में बस इतने हैं दोस्तों मिलते हैं किसी और वीडियो में तब तक के लिए बाए बाए